सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल जोलो इन्वेस्टिंग को और बेल आइकन को दबाइए रेगुलर अपडेट पाने के लिए।
हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल जोलो इन्वेस्टिंग में। मैं हूं नरोत्तम दुबे और आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की। टॉपिक का नाम है कि हमें इन्वेस्टिंग कब स्टार्ट करना चाहिए। ज़्यादातर लोग सोचते हैं कि जब हमारे पास बहुत सारा पैसा हो जाएगा उस समय हम इन्वेस्टिंग स्टार्ट करेंगे, या हमारे पास 10 लाख या 20 लाख रुपए हो जाएगा उस समय हम अपने रुपए को कहीं ना कहीं इन्वेस्ट करेंगे। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर आपको ज़िंदगी में पैसे कमाना है, दौलत कमाना है, बहुत सारा अपने जो गोल्स हैं, लॉन्ग टर्म गोल्स, उनको कवर करना है आपको, तो आपको इन्वेस्टिंग कब स्टार्ट करना चाहिए। तो आज का इस टॉपिक हमारा इसी विषय के ऊपर है कि हमें इन्वेस्टिंग कब स्टार्ट करना चाहिए। तो वारेन बफेट जी, दुनिया के सबसे बड़े निवेशक जिन्हें वारेन बफेट कहते हैं, उन वारेन बफेट जी ने 11 वर्ष की एज में अपना पहला शेयर खरीदा था। यानी हम कह सकते हैं कि 11 वर्ष की एज में उन्होंने अपनी इन्वेस्टिंग स्टार्ट कर दी थी। और ये बात लगभग आज से 60 साल पुरानी है। जब उस समय उन्होंने पहली बार 11 साल की एज में अपना शेयर खरीदा तो उन्हें बड़ा, वो आज दुखी होते हैं कि मैंने 11 वर्ष की एज में क्यों खरीदा, मुझे कम से कम 4 साल पहले खरीदना चाहिए था तो मेरे पास और बड़ी संपत्ति होती। तो कहने का मतलब यही है कि आपको इन्वेस्टिंग कब स्टार्ट करना चाहिए। आपको इन्वेस्टिंग जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी स्टार्ट करना चाहिए। इन्वेस्टिंग से ये मतलब नहीं है कि आपके पास 1 लाख रुपए होंगे तो भी आप इन्वेस्टिंग स्टार्ट करोगे। अगर आपके पास 500 रुपए भी हैं तो भी आपको इन्वेस्टिंग स्टार्ट करना चाहिए। यदि पहली बार आपके पास सैलरी आती है या जब आप कोई काम करते हो और आप थोड़ा बहुत पैसे कमाते हो, तो आपको उस कमाई के में से कुछ हिस्सा इन्वेस्ट करना चाहिए, तब आपको खर्च करना चाहिए। वारेन बफेट जी ने यही बोला है कि पहले क्या करो, पहले इन्वेस्ट करो। अगर आपके पास आपने 1 लाख रुपए कमाए तो पहले 10-20 हजार जो भी रुपए आपको चाहिए वो आपको इन्वेस्ट कर देना है। उसके बाद जो बाकी रुपए बचे उनको स्पेंड करना है, उनको खर्च करना है। जनरली लोग करते क्या है, लोग गलत करते हैं। वो क्या करते हैं, पहले स्पेंड करते हैं, पहले खर्च कर लो, मजे कर लो, उसके बाद जोड़ लेंगे, अभी कौन सी हमारी उम्र निकली है। जनरली ये थिंकिंग हमें पैसा वाला नहीं बनने देती। तो इन्वेस्टिंग कब स्टार्ट करना है, इन्वेस्टिंग जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी स्टार्ट करना है। चाहे आपकी एज 15 साल है तो भी आप इन्वेस्टिंग स्टार्ट कर सकते हो। आपको पॉकेट मनी मिलती है, 2-3 हजार रुपये पॉकेट मनी मिलती है, आप 500 रुपये इन्वेस्ट कर सकते हैं। इन्वेस्ट करने के कई तरह के तरीके हैं। आप म्यूचुअल फंड में जाके इन्वेस्ट कर सकते हैं। आपको मार्केट की कोई समझ नहीं है, कोई बात नहीं है, आप म्यूचुअल फंड ले लीजिए। म्यूचुअल फंड में 500 रुपये की SIP चालू कर सकते हैं। वो SIP एक लॉन्ग टर्म में आपको करोड़ों रुपए बना के देगी। मैं आपको एक एग्जाम्पल के द्वारा समझा रहा हूं। दो दोस्त होते हैं, एक का नाम होता है राहुल, एक का नाम होता है रवि। तो राहुल क्या करता है, राहुल 30 साल की एज में इन्वेस्टिंग स्टार्ट करता है और वो 20,000 रुपए प्रति महीने 20 साल तक जमा करता है। इस प्रकार हम देखते हैं तो टोटल उसने 48 लाख रुपए जमा उसके हो जाते हैं, यानी इन्वेस्ट उसके हो जाते हैं। जबकि उसका दूसरा दोस्त रवि जो 20,000 से वो भी स्टार्ट करता है, वो भी इन्वेस्ट करता है, लेकिन वो 20 साल तक नहीं करता, वो 30 साल तक इन्वेस्ट करता है। यानी वो 20 साल से स्टार्टिंग कर देता है अपनी इन्वेस्टिंग करना और 50 साल की एज तक, 30 साल तक अपनी इन्वेस्टिंग करता है। इस प्रकार उसके टोटल कितने रुपए इन्वेस्ट हो जाएंगे, उसके इन्वेस्ट हो जाएंगे 72 लाख रुपए। यानी उस राहुल के हुए 48 लाख इन्वेस्ट, क्योंकि उसने 20 साल तक इन्वेस्टिंग की, और उसके दोस्त रवि जो कि 30 साल तक इन्वेस्ट करता है उसके हो जाते हैं कितने, 72 लाख। यानी दोनों के बीच अंतर कितना रहा, दोनों के बीच सिर्फ 24 लाख का अंतर रहा। अब आप रिजल्ट देखिए, हम अगर निफ्टी ने जो पिछले 20 साल में जो रिटर्न दिया है लगभग 15%, अगर उसी को कैलकुलेट होके चलते हैं कि 15% का रिटर्न हमें जनरली मिल जाएगा। 15% रिटर्न के हिसाब से उन 20 साल में लगभग 3 करोड़ 31 लाख रुपए बनाए, आप कैलकुलेट करके देख सकते हैं। जबकि उसके दोस्त ने जिसने कि 10 साल ज्यादा इन्वेस्टिंग की, यानी 24 लाख रुपए ज्यादा लगाया, उसका अगर कैलकुलेट करेंगे हम तो उसका 14 करोड़ 19 लाख रुपए से ज्यादा रुपए उसका लास्ट में उसको मिलता है। तब आप समझ सकते हो कि इसमें दोनों ने कितना अंतर था, कितना अंतर किया उन्होंने। उसने 48 लाख राहुल ने इन्वेस्ट किए, रवि ने कितने किए, 72 लाख। लेकिन इनके बीच सबसे बड़ा अंतर था समय का। रवि ने 10 साल ज्यादा इन्वेस्ट किए, इसलिए उनकी पूंजी में इतना ज्यादा अंतर हुआ। यहाँ लास्ट में उसने, राहुल ने 3 करोड़ से ज्यादा पैसा कमाया, लेकिन रवि ने 14 करोड़ से ज्यादा पैसा कमाया। जबकि अगर हम पैसे की बात करें तो कितना अंतर था, 24 लाख का अंतर था, लेकिन जो अमाउंट मिला उनको, अमाउंट में लगभग 11 करोड़ का अंतर आया। तो आप अब समझ चुके होंगे कि समय का इन्वेस्टमेंट होता है, पैसों का इन्वेस्टमेंट ज्यादा नहीं होता। शेयर मार्केट में अगर आप बहुत बड़ी दौलत बनाना चाहते हैं तो आपको निवेश पहले शुरू करना पड़ेगा, जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी स्टार्ट करना पड़ेगा। आपको ये नहीं सोचना कि अभी तो मैं 500 रुपये कमा रहा हूं, अभी तो मेरे पास 500 ही सेविंग है। आप 500 से स्टार्टिंग कीजिए, छोटी छोटी कैपिटल से स्टार्ट कीजिए, लेकिन निवेश जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी स्टार्ट करना है। दोस्तों, भारत में जनरली ये ट्रेंड है कि अभी तो मजे कर लो, अभी मेरे पास कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, अभी तो मेरी शादी नहीं हुई, अभी तो मेरे को मजे करना है। इस कारण से हमारे लोग पैसे वाले नहीं बन पाते। हम लोग निवेश ही नहीं करते, अपने पैसे का कोई मैनेजमेंट ही नहीं करते। हम अगर मैनेजमेंट करेंगे तो हमें अपने लॉन्ग टर्म गोल्स और शॉर्ट टर्म गोल्स को अचीव करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। हमारे सामने हमारे गोल्स होना चाहिए। आपको टेबल पे अपने गोल्स बनाना चाहिए कि मेरे शॉर्ट टर्म गोल्स क्या हैं, मेरे लॉन्ग टर्म गोल्स क्या हैं। शॉर्ट टर्म गोल्स में क्या हो सकते हैं आपके, जैसे कि आपको कोई बाइक खरीदना है, कोई आपको कार खरीदना है, कोई अच्छा एप्पल का मोबाइल खरीदना है, ये सारे आपके शॉर्ट टर्म गोल्स हो सकते हैं। और लॉन्ग टर्म गोल्स की बात करें तो जैसे कि आपके बच्चे की स्टडी है, आपके बच्चे को आपको फॉरेन में जाना है, या आपको बहुत बड़ा एक मकान बनाना है, ये या आपने शादी करना है अपने बच्चे की या बच्ची की, ये आपके लॉन्ग टर्म गोल्स हो सकते हैं। अगर आपको अपने शॉर्ट टर्म गोल्स और लॉन्ग टर्म गोल्स दोनों को प्राप्त करना है, अचीव करना है, तो आपको निवेश बहुत जल्दी स्टार्ट करना पड़ेगा। मतलब ये नहीं है कि आप बहुत ज्यादा पैसा इन्वेस्ट करें, आप छोटा पैसा इन्वेस्ट करें लेकिन बहुत जल्दी स्टार्ट करें, समय कि उसको समय दें, अपने निवेश को समय दें। अगर आप समय दोगे तो आपका पैसा बहुत बड़ा, आपके पास बहुत बड़ी कैपिटल आपके पास हो जाएगी। जैसे कि मैंने आपको एग्जाम्पल के द्वारा समझा दिया गया था कि कैसे रवि ने 14 करोड़ से ज्यादा प्राप्त किए सिर्फ अपनी 72 लाख के कैपिटल पर। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।